एक बार फिर अर्बन नकसल का मुद्दा चर्चा में है क्योंकि पूरे पुलिस ने बुधवार को अर्बन नकसल मामले में अपनी रिपोर्ट दाखिल की है और इस रिपोर्ट में गौतम नवलक्खा के कश्मीर में हिजबुल मुजायदीन से संबंद के संखेत दिये गए हैं पूरे पुलिस की रिपोर्ट के अनुसार आरोपी गौतम नवलक्खा का आतंकियों से संबंद था जाच रिपोर्ट के अधार पर अतिरिक्त सरकारी वकील अरोना पाई ने बॉंबे हाई कोर्ट में अपनी दलीलों के दोरान ये खुलासा किया उन्होंने दावा किया भीमा कोरेगाव मामले से जुड़े आरोपियों की देश के खिलाफ युद्ध की घोशना की तैयारी थी नक्सलियों और माववादियों को हिजबुल वा दूसरे आतंकी संगठोनों से हत्यार वा विस्फोटक सामगरी उपलफ्त कराई जाती है पुलिस को इस सम्मन्द में आरोपी रोना विल्सन वर आरोपी सुरेंदर गडलिंग के लैप्टॉप से सबूत मिले हैं रिपोर्ट में गौतम नवलक्खा को जी एन नाम दिया गया है जो कश्मीर के कई अलगाववादियों और हिजबुल मुजायदीन के कमांडर्स के संपर्क में था 2013 में लिखी गई इस रिपोर्ट में कहा गया है कि गौतम नवलक्खा ने कश्मीर के कई दोरे किये और शकील बक्षी नाम के एक हिजबुल कमांडर से मुलाकाद की गौतम नवलक्खा परवेज खान नाम के एक शक्स के संपक में था जो पहले हिजबुल मुजायदीन का कमांडर था और बाद में डबल एजिन्ट बन गया इस रिपोर्ट में कहा गया है कि गौतम नवलक्खा नकसलियों की तरफ से हत्यारों की अदला बदली और खूफिया सूचना के लिए हिजबुल कमांडर से मिला था नवलक्खा ने परवेज खान को दिल्ली में माववादी फैक्ट फाइंडिंग टीम को पता चल गया कि खान डबल एजिन्ट है हिजबुल मुजायदिन माववादियों से संपर्ग बनाना चाह रहा था ताकि उनकी मदद से मयरमार बॉर्डर तक पहुंच सके और अपने हत्यार सुरक्षित कर सके रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि गौतम नवलखा कैई बार सरकार के लिए और माववादियों के खिलाफ काम कर रहे थे उन्होंने कैई दफे माववादि आंदोलन के खिलाफ आवाज उठाई और उन्हें यूपी सरकार के प्रस्ताव मानने के लिए बाद्धे किया गया रिपोर्ट में गौतम नवलखा की मुलाकात सौनिया गांदी बिनायक सेन की पतनी इलेना सेन और चितमरम से होने की बात कही थी रिपोर्ट में माववादियों की विदेशों में भी कैडर होने की बात बताई गई है हाला कि पुलिस ने अपनी रिपोर्ट दाखिल करते हुए कहा कि गौतम नवलक्खा को पुलिस कस्टेडी में रखा जाए पुलिस का कहना है कि अभी जाँ चल रही है फिलाल कई बातों से परदा उठना बाकी है इसलिए नवलक्खा को पुलिस की कस्टेडी में रखा जाना चाहिए हाला कि कोट में हाला कि कोट ने ऐसा आदेश नहीं दिया कोट ने अगली आदेश तक नवलक्खा की गिरफतारी पर रोक बरकरार रखी है ब्यूरो रिपोर्ट भारत तक झाल